हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग India के रोल को समझेंगे। United Nations Security Council में India Non Permanent Membership के लिए इलेक्ट हुआ है दो साल के लिए। 2021 और 22 के लिए India का इलेक्शन हुआ है United Nations Security Council में। ये India की बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक विक्ट्री है। India को 184 वोट्स मिले हैं 192 में से। आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि इसका वर्ल्ड ऑर्डर पे, ग्लोबल पॉलिटिक्स पे, Geopolitics पे क्या इफेक्ट होगा और China और Pakistan इससे क्यों नाखुश हैं, आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल SBCRIBE नहीं किया है तो SBCRIBE कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लीजिए Current Affairs वीडियोस के लिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा आते हैं। ये स्टोरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है India के दृष्टिकोण से, क्योंकि अभी India का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है China के साथ। तो India को 2021-22 के लिए नॉन परमानेंट सीट मिला है United Nations Security Council में। United Nations Security Council one of the five principal organ है यूनाइटेड नेशंस का, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद हिंदी में। तो India को एक सौ चौरासी वोट, 184 वोट्स मिले हैं 192 में से। Asia Pacific से India लोन कैंडिडेट था। Asia Pacific में 55 देश हैं, 55 कंट्रीज हैं, जिसमें से India को ये अपॉर्चुनिटी मिला है कि वो जो कि 10 नॉन परमानेंट सीट है, 10 में से 5 का इलेक्शन हर साल होता है, तो 5 के लिए India Asia Pacific से India रिप्रेजेंटेशन करेगा अगले 2 साल के लिए। ठीक है, तो इसका क्या सिग्निफिकेंस है United Nations Security Council का? United Nations Security Council United Nations का एक प्रिंसिपल ऑर्गन है जिसका काम है वर्ल्ड में पीस रखना और इंटरनेशनल सिक्योरिटी और ग्लोबल पीस के लिए काम करना है। इसमें 15 मेंबर्स होते हैं। United Nations Security Council में 15 मेंबर होते हैं, जिसमें से 5 परमानेंट हैं। परमानेंट मेंबर कौन-कौन से हैं, एकदम बेसिक बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। परमानेंट मेंबर में China, France, Russian Federation, United States और यूके आता है। China, फ्रांस, रसिया, यूएस और यूके, ये 5 परमानेंट मेंबर हैं जिसको हम लोग P5 के नाम से भी जानते हैं। और जो 10 हैं वो नॉन परमानेंट हैं, जिनको जनरल असेंबली इलेक्ट करती है, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, जिसमें 193 मेंबर्स हैं, एक सौ तिरानवे कंट्रीज हैं, वो इलेक्ट करती है नॉन परमानेंट मेंबर को। परमानेंट मेंबर के पास वीटो पावर होता है, वीटो पावर होता है कोई भी रिजोल्यूशन को एक अकेला देश इन 5 देशों में से China, फ्रांस, रसिया, यूएस और यूनाइटेड किंगडम में से कोई भी अकेला देश उस रिजोल्यूशन को ब्लॉक कर सकता है। तो इनके पास वीटो पावर होता है। और नॉन परमानेंट के पास ऐसा नहीं कि कोई पावर नहीं होता, इनके पास कलेक्टिव वीटो होता है। कोई भी रिजोल्यूशन पास कराने के लिए अगर पांचों परमानेंट मेंबर भी चाह लें तो इन 10 परमानेंट में से 7 मेंबर्स की ज़रूरत होती है। मतलब अगर 7 कंट्रीज़ जो कि नॉन परमानेंट हैं अगर नहीं चाहेंगी तो ये रिजोल्यूशन पास नहीं होगा। अगर कोई रिजोल्यूशन को पास कराना है तो एटलीस्ट 7 नॉन परमानेंट मेंबर का साथ का ज़रूरत होता है। ठीक है, तो India ये मेंबरशिप लेके क्या पाना चाहेगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्यों है, अब आइए हम लोग समझते हैं। तो अभी आपको पता है कि ग्लोबल पॉलिटिक्स और Geopolitics काफ़ी बदल जाएगी। चेंज ग्लोबल ऑर्डर में ये मेंबरशिप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी कोविड का टाइम चल रहा है, यूएन और बाकी सारे इंटरनेशनल ऑर्गन्स पे काफ़ी ज़्यादा स्क्रूटनी है कि वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि आपको पता होगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद लीग ऑफ नेशंस बनी थी। लीग ऑफ नेशंस बनने के बाद ये फेल हो गया था क्योंकि तुरंत सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो गया था, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ये यूनाइटेड नेशंस आया था पिक्चर में, यूनाइटेड नेशंस पिक्चर में आया था। उसके बाद ये अपना काम, ये पचहत्तरवां साल है, 24 अक्टूबर 1945 को, 24 अक्टूबर 1945 को ये यूनाइटेड नेशंस बना था। ये 2020वां साल, ये 75वां साल है, सेवेंटी फिफ्थ ईयर है यूनाइटेड नेशन का। तो ये अपना काम सही से कर रहा है कि नहीं, ग्लोबल पॉलिटिक्स या फिर ग्लोबल इंस्टीट्यूशन जो है वो अपना काम सही से कर रहे हैं कि नहीं, ये काफ़ी स्क्रूटनी में है ये पैंडेमिक टाइम के बाद। तो India का रोल क्या होगा, India मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस को पुश करना चाहता है। India का फोकस है Multilateralism में, कोई एक देश पूरी दुनिया को ना चलाए, हर देश का अपना अपना रोल रहे, ये है Multilateralism और इस पे India का काफ़ी ज़्यादा फोकस है। और India, ब्राज़ील, जापान और जर्मनी, ये चार देश मिलके UNSC में रिफॉर्म्स लाने का बात कर रहे हैं। कौन कौन सा देश है, ध्यान से सुनिएगा, एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। India, ब्राज़ील, जापान, जर्मनी, इसको जी फोर भी कहीं कहीं बोला जाता है। तो ये चार देश मिलकर चाहते हैं कि इन चार देशों को भी परमानेंट मेंबरशिप मिले। तो अभी पांच परमानेंट देश हैं जिसमें से ये चार देश नहीं आते हैं, India, ब्राजील, जापान, जर्मनी, ये चार देश चाहते हैं कि परमानेंट मेंबरशिप में इनको जगह मिल सके। परमानेंट मेंबरशिप में जगह मिलेगी तो बहुत सारे कंसर्न्स दूर होंगे, क्योंकि अभी जो परमानेंट मेंबर्स हैं वो पूरी दुनिया का पिक्चर सही से नहीं बता पाते। आप ये सोचिए कि 130 करोड़ की आबादी वाला देश India यूनाइटेड नेशंस में परमानेंट मेंबर नहीं है, तो ये Non Permanent Membership India का कैंडिडेचर पुश करने का एक मौका है कि India दुनिया के देशों को समझाएगा कि क्यों इन चार देशों को या फिर क्यों India को परमानेंट मेंबरशिप मिलनी चाहिए, जिसका Pakistan और चीन बहुत विरोध करता है। ध्यान रखिएगा, Pakistan और चीन नहीं चाहता है कि India को परमानेंट मेंबरशिप मिले, क्योंकि इससे Pakistan के न्यूक्लियर प्रोग्राम को खतरा है, Pakistan के प्रोपेगेंडा वॉर को खतरा है, China को खतरा है। तो China और Pakistan काफ़ी ब्लॉक करते हैं। बाकी जो चार देश हैं, रसिया, यूएस, यूके और फ्रांस, ये चारों ऑन प्रिंसिपल इसका समर्थन करते हैं India के परमानेंट मेंबरशिप का। तो ये जो Non Permanent Membership है ये India के कैंडिडेचर को पुश करने का एक बेहतरीन मौका होगा, क्योंकि दो साल के लिए India रहेगा वहां पे यूनाइटेड नेशन Security Council में। ठीक है, नेक्स्ट है Multilateralism, India multilateralism multipolar global order का बहुत दिनों से समर्थन करता आ रहा है, क्योंकि जब दुनिया बाईपोलर वर्ल्ड में बटी हुई थी यूएस और यूएसएसआर में, तो India ने नैम प्रिंसिपल लाया था। India का नैम था नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, तो उसके हिसाब से India किसी भी एक पोल के तरफ नहीं जाएगा, एक पावर की तरफ नहीं जाएगा। और ये पैंडमिक के बाद दो पोलर वर्ल्ड, बाईपोलर वर्ल्ड बनने की संभावना है, एक China का ब्लॉक, एक यूएस का ब्लॉक। तो India अभी भी बहुत अच्छे से Multilateralism का सपोर्ट करता है, क्योंकि यही पूरी दुनिया को आगे ले जा सकती है। अगर दुनिया बटी रहेगी तो ग्लोबल प्रोग्रेस, ग्लोबल पीस और ग्लोबल सिक्योरिटी को खतरा हो सकता है, ठीक है। और नेक्स्ट काम है UNSC का, जो कि India अच्छे से निभाना चाहेगा, ग्लोबल पीस एंड सिक्योरिटी का काम, दुनिया में शांति रखने का, सिक्योरिटी रखने का काम। ये आप पीएम मोदी का ट्वीट देखो, ये India जब जीता इलेक्शन, एक सौ चौरासी वोट मिले India को, तब का ये ट्वीट। तो India ग्लोबल पीस और सिक्योरिटी का बहुत दिनों से पक्षधर है और ग्लोबल पीस और सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए India अपना रोल अच्छे से निभाएगा। India अकेला नहीं जीता है, पांच का इलेक्शन होता है मैंने बताया। तो इस साल India के साथ साथ मेक्सिको, नॉर्वे, आयरलैंड, ये चार देश और एक अफ्रीका से केन्या और जिबौती में, ये दो देशों के बीच इलेक्शन हुआ था। किसी भी कंट्री को जीतने के लिए दो तिहाई वोट की ज़रूरत होती है, तो 193 में से दो तिहाई कितना होगा, एक सौ उनतीस वोट की ज़रूरत होती है। तो जिसको भी 129 वोट्स मिलेगा वो जीतेगा। फाइनली केन्या टू थर्ड वोट लाने में सक्षम रहा और केन्या यहाँ से जीत गया। और जो जो कंट्रीज़ का इस साल कैंडिडेचर खत्म हो रहा है उसमें Belgium, Dominican Republic, Germany, Indonesia, South Africa है, ठीक है। इनका इस साल खत्म हो रहा है और India का स्टार्ट हो रहा है 21 से, 2021 से और 2022 तक, ये दो साल के लिए India Non Permanent member रहेगा United Nations Security Council का। इसमें से ये लोग कैसे चुने जाते हैं, पांच जो दस में से है, पांच अफ्रीका और एशिया कंट्रीज के लिए रिजर्व है, एक ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री के लिए है, दो लैटिन अमेरिका और कैरेबिया के लिए है। तो पांच एशिया और अफ्रीका मिला के पांच, एक यूरोप का, ईस्टर्न यूरोप का, दो लैटिन अमेरिका और कैरेबिया का, दो वेस्टर्न यूरोप और अदर कंट्री का, जिसमें यूएस, कनाडा, ये सब कंट्रीज इसमें आती हैं। तो ये पाँच दो सात दो नौ एक दस हो गया, ठीक है। तो India को Asia Pacific से, Asia Pacific से कैंडिडेचर मिला है, ये याद रखिएगा। इसमें पचपन देश हैं Asia Pacific ग्रुप में। और India पहली बार नहीं इलेक्ट हुआ है, India इसका, India का ये एट्थ टर्म होगा, सात बार पहले भी इलेक्ट हो चुका है, जिसमें उन्नीस सौ पचास इक्यावन, nineteen sixty seven sixty eight, nineteen seventy two seventy three, nineteen seventy seven seventy eight और लास्ट India कब इलेक्ट हुआ था दो हज़ार ग्यारह और बारह में। तो ये एट्थ टाइम India ये UNSC का मेंबर बन रहा है, ठीक है। तो 2011-12 में India को एक सौ सत्तासी, वन एटी सेवन वोट्स मिले थे, ठीक है।
अब यूनाइटेड नेशंस को समझ लेते हैं। यूनाइटेड नेशंस 24 अक्टूबर 1945 को पिक्चर में आया। 1941 में एक चार्टर साइन हुआ था प्रेसिडेंट रूजवेल्ट और यूके के प्रेसिडेंट जो विंस्टन चर्चिल थे उनके बीच, और 24 अक्टूबर को ये यूनाइटेड नेशंस का फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन पिक्चर में आया। तो ये छह ऑर्गन थे यूनाइटेड नेशंस के। ट्रस्टीशिप काउंसिल को अब इनएक्टिव कर दिया गया है, तो अभी पांच हैं: secretariat, general assembly, security council, ECOSOC, economic and social council और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। ये पांच अभी एक्टिव ऑर्गन है। तो यूनाइटेड नेशंस के 75 साल हो रहे हैं, इसमें India एक UNSC का Non Permanent member है। तो ये India के पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ग्लोबल पॉलिटिक्स में, Geopolitics में अपने रोल को सुदृढ़ करने के लिए और अपने परमानेंट मेंबरशिप को पुश करने के लिए। तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल लगा होगा। वीडियो को अगर यहाँ तक देख लिया है तो लाइक करें और फीडबैक में अपना कीमती सुझाव जरूर दें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।